मित्रों नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम। मित्रों ये तस्वीर तो आप देख ही रहे होंगे, इनका नाम है अशोक वानखेड़े। ये कांग्रेस पार्टी का समर्थन करने वाले पत्रकार हैं। वैसे पत्रकार का मतलब तो ये होना चाहिए कि वो निष्पक्ष रहे, हर किसी की बात करे, जो सच है वो बात करे। लेकिन अशोक वानखेड़े उन पत्रकारों में से एक हैं जिन्होंने शायद ये जन्म सिद्ध अपना अधिकार मान लिया है कि किसी भी तरह से जब भी कोई मसला हो सिर्फ मोदी को गाली देनी है। लेकिन अब इनको बहुत ही तगड़ा जवाब मिला है, बहुत करारा जवाब मिला है। इनके बहुत बुरे दिन शुरू हो गए हैं और ये सब ऐसा नहीं कि मोदी ने किया है, ऐसा नहीं कि किसी बीजेपी के समर्थक ने किया है। कांग्रेस पार्टी ने खुद इनके खिलाफ एक बहुत तगड़ी एफआईआर करवा दी है। कांग्रेस पार्टी की तरफ से ही इन पर केस करवा दिया गया है। तेलंगाना में इनके ऊपर केस करवाया गया है। और मामला क्या है? मामला भी बड़ा दिलचस्प है। किस मामले पर केस हुआ है? मामला है चमड़ी और दमड़ी का। यानी जो एक सवाल इन्होंने खड़ा किया था कि हरियाणा के अंदर कांग्रेस पार्टी के नेता जाकर के अय्याशी कर रहे हैं, हरियाणा के महिलाओं से अय्याशी करके उनको टिकट बांट रहे हैं जिनसे अय्याशी कर रहे हैं, इस तरह का आरोप अशोक वानखेड़े ने लगाया था। उनके वीडियो रिकॉर्डिंग्स बहुत सारे इस पर मौजूद हैं। जब हरियाणा का चुनाव आया था उस वक्त तो जब इस तरह के बयान सामने आते रहे तो सुप्रिया श्रीनेत जो कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता हैं वो सामने आई। उन्होंने एक सिर्फ बयान दिया और इस बयान में उन्होंने खिलाफत की अशोक वानखेड़े की, उनको समझाया समझाया कि इस तरह का बयान मत दें। लेकिन इसके बाद भी अशोक वानखेड़े चुप नहीं हुए, लगातार बोल रहे थे। उनको इशारे भी किए जा रहे थे मगर वो लगातार बोल रहे थे। और अब जो है कांग्रेस पार्टी की तरफ से ही, उनके समर्थकों की तरफ से ही कहा जा रहा है कि अशोक वानखेड़े पर केस करा दिया गया है, अशोक वानखेड़े पर एफआईआर करा दी गई है। अब अशोक वानखेड़े बहुत बुरी तरह से फंस गए हैं। बहुत बुरी तरह से इसलिए फंस गए हैं क्योंकि आप जरा समझिए कि वो उन लोग उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि भाई आप तो मोदी को इतनी गाली देते रहे, मोदी के खिलाफ क्या-क्या बोलते रहे, पर कभी प्रधानमंत्री मोदी ने आपके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं कराई, कभी किसी बीजेपी समर्थक ने आपके खिलाफ कोई केस नहीं किया। लेकिन जैसे ही आपने पहली बार कांग्रेस पार्टी के खिलाफ बोला, वैसे ही आपके ऊपर जो है वो केस दर्ज हो गया। और केस भी ऐसा दर्ज हुआ है कि गिरफ्तारी की नौबत आ गई है, क्योंकि इन्होंने कांग्रेस पार्टी के एक बहुत बड़े नेता जो राहुल गांधी के करीबी हैं, केसी वेणुगोपाल, उनका चरित्र हनन किया है। और आज स्थिति यह है कि कांग्रेस पार्टी के सारे समर्थक जो है उनसे सवाल पूछा जा रहा है कि भाई आप तो हमेशा बड़ी बात करते थे फ्रीडम ऑफ स्पीच की, आप तो हमेशा बड़ी बात करते थे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की, तो आपने अपना ही समर्थन करने वाले राहुल गांधी की चाटुकारिता करके ही पेट पालने वाले एक कांग्रेसी पत्रकार के पेट पर आखिर लात क्यों मार दी, आखिर क्यों उसको बेचारे के ऊपर एफआईआर कर दी, इस तरह की लोग बातें कर रहे हैं। अब दरअसल इसमें हुआ क्या है, जरा पूरे मामले को समझिए। जब हरियाणा का विधानसभा का चुनाव हो रहा था उस वक्त जब नतीजे आए तो शुरुआत में ईवीएम से जब नतीजे आ रहे थे, सुबह नौ बजे तक लगा कांग्रेस पार्टी जीत रही है, सारे पूरी पप्पू एंड कंपनी खुश हो गई थी। इसके बाद अच्छा जो जब ईवीएम और खुले शुरू हुए धीरे धीरे और जो रिजल्ट थे वो स्टेबल हुए, तो जानकारी ये मिली कि भैया बीजेपी चुनाव जीत गई है। जब बीजेपी चुनाव जीत गई तो उसके बाद कांग्रेस पार्टी और उनका समर्थन करने वाले जो पत्रकार थे, वो सारे जो पत्रकार थे उनके उनकी स्थिति ये हुई कि काटो ना खून वाली स्थिति हुई कि काटो तो खून नहीं वाली उनकी स्थिति हो गई। उनका पूरा शरीर ठंडा पड़ गया ऐसा मालूम पड़ा। सब ये अजीत अंजुम एंड कंपनी सब बेचारे सब परेशान हो गए कि बताइए साहब ये क्या हो गया। कांग्रेस पार्टी की पत्रकारिता करते थे, कांग्रेस तो बुरी तरह से हार गई, जिसके बारे में ये दावे कर रहे थे कि भाई कांग्रेस की तो हवा चल रही है, तूफान चल रहा है, सब योगेंद्र यादव कह रहे थे। फिर हुआ क्या? हुआ ये कि अशोक वानखेड़े तो इतना ज़्यादा तिलमिला गए कि उन्होंने ये आरोप लगा दिए केसी वेणुगोपाल पर कि एक, हालांकि उन्होंने एक ही आरोप लगाया, एक महिला पर आरोप लगाया, लेकिन और भी ऐसे कई लोग वहाँ चर्चाएं चलती हैं। तो एक महिला जो कि कांग्रेस पार्टी की प्रत्याशी थी उसके ऊपर ये आरोप लगाया और उसके ऊपर क्या बल्कि केसी वेणुगोपाल के ऊपर ये आरोप लगाया कि केसी वेणुगोपाल जो कि हरियाणा के चुनाव प्रभारी थे कांग्रेस पार्टी की तरफ से, उनकी एक महिला मित्र थी और उस महिला मित्र को उन्होंने टिकट दिया और जो योग्य उम्मीदवार था उसको टिकट नहीं दिया। इसी तरह से उन्होंने इस पूरे पूरे जब बयान देते थे वो, तो इसी बयान में उन्होंने ये भी कह दिया कि क्या हरियाणा को कांग्रेस पार्टी के नेता जो केरल से आए हैं क्या अपनी अय्याशी का अड्डा समझते हैं, ऐसा बयान भी केसी वेणुगोपाल ने दिया था। जब इस तरह के बयान केसी वेणुगोपाल के खिलाफ, माफ़ कीजिएगा, केसी वेणुगोपाल ने नहीं, केसी वेणुगोपाल के खिलाफ इस तरह के बयान अशोक वानखेड़े ने दिए थे। जब अशोक वानखेड़े इस तरह के बयान दे रहे थे तो उस वक्त कांग्रेस पार्टी की बहुत ज़्यादा किरकिरी हुई थी, क्योंकि अमित मालवीय जो कि बीजेपी के IT cell के हेड है, उन्होंने भी इस अशोक वानखेड़े के बयान को उठाया था और इस बयान को उठा करके उन्होंने क्लियर तरीके से ये कहा था कि देखिए कांग्रेस पार्टी में किस तरह से वोट दिए जाते हैं। यहाँ तक कि थंबनेल बनने शुरू हो गए कि क्या कांग्रेस पार्टी में बिस्तर पर दिए जाते हैं टिकट, इस तरह के लोग जो यूट्यूबर्स थे इस तरह के सवाल उन्होंने पूछने शुरू कर दिए। तो अब कांग्रेस पार्टी की लगातार जब भत पिट रही थी तो उससे अशोक वानखेड़े को ये लग रहा था कि दरअसल राहुल गांधी के ऊपर हार का जो कलंक लगा है उस कलंक को धोने के लिए अशोक वानखेड़े दरअसल राहुल गांधी की चाटुकारिता कर रहे थे। वो सोच रहे थे कि हम जो है अशोक कि भाई ये इल्ज़ाम राहुल गांधी पे ना आने दें, बल्कि सारा ठीकरा जो है वो किसी वेणुगोपाल पर फोड़ दिया जाए। यानी वो गांधी परिवार की राहुल गांधी का बचाव करने के लिए इस हद तक उतर गए कि केसी वेणुगोपाल पर अश्लील टाइप के बहुत सारे आरोप लगा रहे थे। लेकिन भाई साहब ये सब जो कर रहे थे ये सब उनका उल्टा पड़ गया।
अब कांग्रेस पार्टी ने बड़े चतुराई से, अब कांग्रेस पार्टी के जो समर्थक थे उन्होंने बड़ी ही चतुराई से धीरे से जब पूरा मामला ठंडा हो गया, जब इस पूरे मामले पर थोड़ा पानी पड़ गया, इसके बाद फिर आराम से, प्यार से, आनंद से, धीरे से केसी वेणुगोपाल के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी गई, केस करवा दिया गया। और कहा यह जा रहा है कि तब से जब से उनके ऊपर केस दर्ज हुआ है तब से उनका कुछ पता नहीं चल रहा है, उनके यूट्यूब चैनल पर वो लापता हैं, पता नहीं चल रहा। और सबसे बड़ी बात यह है मित्रों कि ये जो एफआईआर हुई है, इस एफआईआर के बाद अगर देखा जाए तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात तो बहुत करती है कांग्रेस पार्टी की चमचे पत्रकार और कांग्रेस पार्टी बहुत करती है, लेकिन जो ये चमचाई करने वाले लोग हैं कौन-कौन? रवीश कुमार, अब तक एक भी ट्वीट अशोक वानखेड़े के समर्थन में नहीं किया गया है। अजीत अंजुम, अब तक एक भी ट्वीट अशोक वानखेड़े के समर्थन में नहीं किया है। जितने भी बड़े बड़े पत्रकार हैं, अरफा खानम शेरवानी, ये जो सारे सारे अपने आप को सेकुलर, लिबरल, फलाना धमाका कहलाते हैं, आधुनिक, मॉडर्न और उदारवादी सेकुलर कहलाते हैं, इन सब लोगों ने एक भी ट्वीट अब तक अशोक वानखेड़े के समर्थन में नहीं किया है। और अजीत अंजुम वगैरह तो बाकायदा अशोक वानखेड़े के साथ लाइव भी करते थे। अशोक वानखेड़े के साथ तो अजीत अंजुम काम भी कर चुके हैं अपने चैनल में। अशोक वानखेड़े अजीत अंजुम के चैनल पर बाकायदा लाइव किया करते थे आकर के कि मैं अजीत अंजुम के चैनल से अशोक वानखेड़े बोल रहा हूँ, लेकिन अजीत अंजुम भी अशोक वानखेड़े के लिए खड़े होने को तैयार नहीं है। अब यहाँ पर संदेश क्या है, जरा संदेश को समझना भी बहुत ज़रूरी है। संदेश ये है मित्रों कि कांग्रेस पार्टी गांधी परिवार की तरफ से जितने भी चमचे पत्रकार हैं उन सभी चमचे पत्रकारों को एक संदेश दिया गया है, और वो संदेश ये है कि तुमको अगर भौंकना है तो सिर्फ मोदी के खिलाफ ही भौंकना है, कांग्रेस पार्टी के खिलाफ कभी नहीं भौंकना है। अगर कांग्रेस पार्टी के खिलाफ भौंके तो खामियाजा भुगतने को तैयार रहो। जैसे अशोक वानखेड़े को खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, वैसे ही अगर किसी और भी चमचे पत्रकार ने कांग्रेस पार्टी के खिलाफ आवाज़ बुलंद करी तो उसको भी जो है यही अंजाम उसका होगा। यही संदेश अशोक वानखेड़े के ऊपर एक्शन लेकर के सीधे सीधे कांग्रेस पार्टी के द्वारा एक तरह से दिया गया है। और ये समझ लीजिए आप कि ये अशोक वानखेड़े के लिए बड़ा ही मुश्किल वाला समय है, क्योंकि अशोक वानखेड़े ही नहीं बल्कि अगर देखा जाए तो इस समय पूरे कांग्रेस पार्टी का जो पूरा दरबारी मीडिया है, उस पूरे दरबारी यूट्यूबर्स के अंदर जो है एक बड़ी परेशानी, बड़ी बेचैनी उठी हुई है। वजह यह है कि हरियाणा का चुनाव हार गए, वैसे भी हालत ख़राब है। और दूसरा ये कि आपस में ही गुत्थम गुत्था हुए जा रहे हैं। आप जानते हैं मित्रों, एक फोर पी एम करके चैनल चल रहा है, संजय शर्मा चलाते हैं चैनल, वो भी अपने आप को बहुत बड़ा, कभी कहते थे कि हम तो बहुत बड़े अदानी के विरोधी हैं, लेकिन अब देखिए अदानी का विरोध उन्होंने करना छोड़ दिया है। और अशोक वानखेड़े ने आरोप ये लगाया कि दरअसल अदानी से कुछ लाभ मिल गया है अशोक इनको, संजय शर्मा को, इसीलिए अब ये अदानी का समर्थन कर रहे हैं, अदानी के खिलाफ खड़े नहीं हो रहे। अंदर की बात यह है कि इनको एनडीटीवी जो कि अदानी का ही चैनल है, वहाँ पर इनको जो है as a guest, as a वरिष्ठ पत्रकार, राजनीतिक विश्लेषक, उनको वहाँ पे बुलाया गया है कई कई बार, और शायद इसीलिए अब उनका जो मन है वो कुछ कुछ नरम पड़ गया है। अशोक वानखेड़े तो ये भी कह चुके हैं भैया कि ये सब जो मतलब कुल मिलाकर के स्थिति ये है कि इस समय जो पूरा पूरा यूट्यूबर्स, जो लिब्रांडू यूट्यूबर्स हैं, वो सारे के सारे बेचारे अपने अंदर की जो कस कसमकस, जद्दोजहद, संघर्ष चल रहा है, उससे बहुत परेशान है, बहुत तकलीफ में है। और इसके बाद अब कांग्रेस पार्टी के समर्थकों के द्वारा ही अशोक वानखेड़े पर इस तरह की केस कर देना, इस तरह का उनके ऊपर एफआईआर हो जाना अपने आप में एक बहुत बड़ा घटनाक्रम है। और ये घटनाक्रम साफ साफ एक क्लियर संदेश है, क्लियर मैसेज है कि गांधी परिवार और उनके चमचों के खिलाफ कोई भी चमचा पत्रकार भौंक नहीं सकता है। अगर किसी को भौंकना है तो वो सिर्फ और सिर्फ मोदी के खिलाफ भौंकेगा। तो ये जो कांग्रेस पार्टी की पॉलिसी है, ये कांग्रेस पार्टी की पॉलिसी आप सब लोगों ने देख ली है। और अशोक वानखेड़े बेचारे, जिन्होंने इतने सालों से पत्रकारिता के नाम पर गांधी परिवार की और कांग्रेस पार्टी की चापलूसी की, उनको भी अब समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर ऐसी स्थिति में क्या करें। हम तो उनसे यही भगवान से प्रार्थना करेंगे कि भगवान उनको जो है सद्बुद्धि दें, और भगवान सद्बुद्धि उनको जब मिलेगी तो वो देश के लिए अच्छा सोचेंगे, और जब देश के लिए अच्छा सोचेंगे तो उनको समझ में आएगा कि देश के लिए सही कौन है और देश के खिलाफ गलत कौन है। तो मित्रों, आपके इस पर क्या विचार है, अपने विचार रखिएगा। इसके अलावा आपसे मेरी ये प्रार्थना है, एक निवेदन है, एक आग्रह भी है, अगर आपको हमारा चैनल पसंद है, अगर आप हमारे YouTube videos को लाइक करते हैं, हमारे वीडियोस को पसंद करते हैं, तो आप ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा आप चाहें तो हमें आर्थिक योगदान भी दे सकते हैं, जिसकी डिटेल मैं आपको आगे दे रहा हूँ।
और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक अनुरोध है कि ये हमारा बारकोड है, आप हमारा वीडियो देखते हैं, आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो आप जरूर हमारा सपोर्ट भी कीजिए। एक ये नंबर है eight three seven six eight six two five eight five, इस पर गूगल पे भी है, फोन पे भी है, पेटीएम भी है। आप चाहें तो इस पर भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। इस पर व्हाट्सअप भी है, आप चाहें तो अपनी रसीद या रिसिप्ट इस पर आप व्हाट्सअप भी हमें कर सकते हैं।